हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सबको पता है कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से शिक्षा और रोजगार से जुड़ी पल पल की अपडेट देते रहता हूं। साथियों, मैं आपको बता दूं कि भारत में लोकसभा चुनाव 2023 में होना है और यदि लोकसभा चुनाव आने से पहले यदि शिक्षक भर्ती की मांग न की जाए तो बहुत लेट हो जाएगी। आइए हम इसी पर चर्चा इस वीडियो में करें। जो साथी नए हैं भाई, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। जैसा कि ये पेपर कटिंग आपको दिख रहा है, तेरह बारह दो हज़ार तेईस की ये न्यूज है, आज ही की ये न्यूज है। साथियों, लोकसभा चुनाव की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं। मार्च तक आचार संहिता भी लगने की उम्मीद है। विधानसभा चुनाव के बाद अब लोकसभा चुनाव की भी तैयारियां शुरू हो गई है। प्रदेश में चुनाव जो है 19 मई से पहले होना है, अर्थात 19 मई से पहले प्रदेश में चुनाव होना है और चुनाव के पूर्व आचार संहिता मार्च में लगने की संभावना है। बताया गया है कि मार्च के दूसरे या तीसरे हफ्ते लोकसभा चुनाव के लिए आचार संहिता लागू हो जाएगी, यानी चुनाव की घोषणा आयोग, चुनाव जो है घोषणा आयोग तय कर देगा इसके लिए जो आचार संहिता। ठीक है, प्रदेश में लोकसभा की 11 सीटें हैं, इनमें से 6 अनारक्षित और 5 आरक्षित सीटें हैं। राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी कार्यालय ने भी अपनी जो है चुनावी तैयारी शुरू कर दी है। वोटर लिस्ट में नाम जोड़ने, अपडेट करने जैसी क्रियाएं जो है संचालित हो रही है। तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से यही बताने वाला हूं साथियों कि मार्च में, मार्च के दूसरे या तीसरे सप्ताह में आचार संहिता लग जाएंगी छत्तीसगढ़ में, क्योंकि साथियों छत्तीसगढ़ में 9 मई, मई की, ठीक है, कब तक, तो 9 मई के पहले छत्तीसगढ़ में चुनाव की प्रक्रिया को खत्म कर देना है, चुनाव हो जाना है। और ऐसे में यदि आप जनवरी और फरवरी ये दो ही माह शेष है और इन दोनों माह के अंदर यदि हमने शिक्षक भर्ती की मांग नहीं रखी, शिक्षक भर्ती यदि नहीं निकला, तो ऐसे में फिर लोकसभा चुनाव आ जाएगा, आचार संहिता लग जाएगा और प्रदेश में शिक्षक भर्ती का सपना सिर्फ एक सपना रह जाएगा चुनाव तक। चुनाव के बाद में फिर शिक्षक भर्ती आएगी और शिक्षक भर्ती फिर आने में अक्टूबर नवंबर का भी महीना लग सकता है। ऐसे में आपकी, हमारी, हम सब की एक ही मांग होना चाहिए, चाहे हम मंत्रीगणों से मिले, चाहे हम मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री से मिले, चाहे शिक्षा विभाग के शिक्षा मंत्री से मिले, शिक्षा विभाग के अधिकारियों से मिले, आपको केवल और केवल शिक्षक भर्ती अतिशीघ्र मांग करना होगा। और ये जो मांग है साथियों वो दस हजार नहीं बल्कि पूरे सत्तावन हजार पदों पर ये भर्ती की मांग करना होगा, क्योंकि कम से कम बीस पच्चीस हजार तो भर्ती देना होगा क्योंकि बेरोजगारों की संख्या तो अधिक है, लेकिन जब आप जमीनी स्तर पर आकर देखते हो, स्कूलों में आकर देखते हो, तो हर एक स्कूल मैदानी स्तर में आपको खाली देखने को मिलेगा। और मैं आपको ये भी बता दूं साथियों, अभी जो बस्तर और सरगुजा में भर्ती हुआ है, वहां पर एक एक स्कूल में दो दो शिक्षक चले गए हैं। इतना मतलब कहना चाहिए, भाई हम बोल नहीं सकते साथियों, मतलब शिक्षक को जहीं जहां मिला है वहीं दे दे दिए हैं, ऐसा स्थिति आ गया है। अपने यहाँ बस्तर सरगुजा में दो दो तीन तीन शिक्षकों की नियुक्ति कर दी गई है, जबकि आप जब मैदानी स्तर पर आते हैं, मैदानी जिलों में आते हैं, मैदानी संभाग में आते हैं, रायपुर बिलासपुर दुर्ग में आते हैं, तो जहां एक शिक्षक के भरोसे स्कूल संचालित हो रहे हैं, 2000 से भी अधिक स्कूल आपको ऐसे मिलेंगे जो एकल शिक्षकी हैं। ऐसे में साथियों, शिक्षक भर्ती का होना बहुत ही आवश्यक है बच्चों के भविष्य के लिए और बच्चों के साथ साथ युवा बेरोजगारों के भविष्य के लिए भी शिक्षा और शिक्षक दोनों आवश्यक है। जय हिंद।